कहां लगी एसी के गोडाउन में भीषण आग में पचास हजार एसी जलकर खाक हो गए। गुटखा फैक्ट्री में लगी आग में कहां झुलसे तीस से ज्यादा लोग, कहां भीषण ठंड के चलते जम गई नदी और झील, और कहां एक सौ पच्चीस साल पुरानी rumi topi बनी युवाओं का ट्रेंड। राज्यों से जुड़ी सभी खबरें देखिए टॉप नाइन राज्य विशेष में।
राजस्थान के अलवर के नीमराना इलाके में एक एयर कंडीशन बनाने वाली कंपनी के गोदाम में भीषण आग लग गई। आग में चालीस हजार एसी जलकर खाक हो गए। आग पर काबू पाने के लिए दमकल की कई गाड़ियों को देर रात तक मशक्कत करनी पड़ी। आग लगने की वजहों का अभी तक पता नहीं चल सका है और हादसे में करोड़ों के नुकसान की खबर है। उड़ीसा के संबलपुर में एक गुटखा फैक्ट्री में सोमवार को भीषण आग लग गई। हादसे में तीस से ज्यादा लोगों के झुलसने की खबर है, जिनमें से ग्यारह लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। इन्हें इलाज के लिए राउरकेला इस्पात जनरल अस्पताल रेफर कर दिया गया है। आग पर काबू पाने में फायर ब्रिगेड को एक घंटे का समय लगा। पुलिस आग लगने की वजहों का पता लगाने में जुटी है। हरियाणा के Mewat जिले में लड़कियों की शादी की उम्र इक्कीस करने के प्रस्ताव से हड़कंप मचा है। इलाके में रोजाना रिकॉर्ड शादियां हो रही हैं। नूंह में अठारह से बीस साल की उम्र की लड़कियों के इस हफ्ते के सैकड़ों शादी हुई हैं। एक इमाम के मुताबिक उनके पास ऐसे दूल्हों के कई आवेदन हैं जो दो दिन के अंदर शादी करने के लिए तैयार हैं। unnao rape कांड से जुड़े rape victim के एक्सीडेंट केस में सजा काट रहे बीजेपी के निष्कासित विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने बरी कर दिया है। हालांकि उनकी rape मामले में सुनाई गई सजा बरकरार रहेगी। सेंगर को दो हज़ार उन्नीस के इस मामले में दस साल की सजा सुनाई गई थी। दिल्ली के कलावती सरन अस्पताल में तीन बच्चों की मौत के मामले में जांच के लिए कमेटी गठित की गई है। कमेटी से सात दिनों में रिपोर्ट देने को कहा गया है। वहीं दिल्ली सरकार ने बच्चों की मौत के मामले में तीन डॉक्टरों को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। दिल्ली मेडिकल काउंसिल में भी इसकी शिकायत की गई है। आंध्र प्रदेश पुलिस ने विजयवाड़ा में एक करोड़ चौसठ लाख रुपए नकद लेकर भागने के आरोप में एक ज्वेलरी शॉप वर्कर और उसके पांच साथियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी ने नकदी को एक शख्स तक पहुंचाने के लिए चेन्नई ले जाते समय लूट की वारदात को अंजाम दिया। आरोपी के पास से एक करोड़ तैंतीस लाख रुपए बरामद भी किए गए हैं। उत्तराखंड के चमोली के नीति घाटी और जोशीमठ में लगातार बढ़ रही कड़ाके की ठंड, माइनस में लुढ़के पारे की वजह से नदी, नाले और झील सब जम गए हैं। सड़कें पूरी तरह से बर्फ से ढकी हैं। इसके चलते लोगों को चलना भी मुश्किल हो रहा है। सर्दी बढ़ने की वजह से स्थानीय लोगों को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दिल्ली एन सी आर समेत पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में बर्फबारी का असर मैदानी इलाकों पर पड़ रहा है। ठंड से बचने के लिए दिल्ली की सड़कों पर लोग अलाव जलाकर हाथ तापते हुए नजर आ रहे हैं। तेलंगाना के Hyderabad में एक सौ पच्चीस साल पुरानी rumi topi युवाओं के लिए एक नया ट्रेंड बन गई है। दुकानदारों के मुताबिक इस टोपी का चलन यहाँ के निजामों के दौर से है। यहाँ की जो भी बड़ी पार्टियां हैं वो सब इसका इस्तेमाल करती हैं। एक टोपी की कीमत ढाई सौ रुपए से लेकर बारह हजार रुपए तक है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।